हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ तीसरा part Indian polity and constitution of India की सीरीज़ का। और आज हम देखने वाले हैं preamble to the constitution. तो दोस्तों, preamble होता क्या है, इसका मतलब क्या होता है, पहले ये समझते हैं। Preamble दोस्तों बेसिकली एक प्रीफेस जैसे किसी बुक का होता है, वो पार्ट होता है बुक का जो स्टार्टिंग में होता है और वो हमें बताता है कि बुक का एक्चुअल मोटिव क्या है, यानी उस बुक का उद्देश्य क्या है। तो सिमिलरली preamble भी constitution of India का बेसिकली हमें मोटिव बताता है, उसके प्रिंसिपल बताता है और constitution का उद्देश्य क्या है उसके बारे में हमें एक ओवरव्यू देता है। अब बहुत सारे केसेस में इसको यूज़ किया जाता है ज़रूर preamble को, लेकिन जो preamble है उसके अंदर जो दिए गए प्रिंसिपल्स हैं वो कोर्ट ऑफ लॉ में जस्टिफाइबल नहीं है, लेकिन कोर्ट इन प्रिंसिपल्स को अपनी डिसीजन मेकिंग में यूज़ करता है। और आइए दोस्तों देखते हैं preamble के बारे में। तो दोस्तों ये बेसिकली जो फोटो है ये preamble का एक्चुअल टेक्स्ट है, जो कि ओरिजिनली जब हमारा constitution बना था तब का ये टेक्स्ट है। अब इसकी एग्जैक्ट वर्डिंग क्या है और इस एग्जैक्ट वर्डिंग के एक एक वर्ड को हम समझेंगे इस वीडियो के थ्रू। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सो, पहला क्या कहता है preamble, we the people of India. अब ये सारा हमने preamble जो लिखा गया ये कोट्स में, यानी कि ये कौन कह रहा है, पीपल ऑफ इंडिया। इसके अंदर पहली लाइन में ही कह दिया है कि जो constitution की सोर्स है, जो अथॉरिटी है, ये किसने बनाया है, पीपल ऑफ इंडिया जो हैं, जो देश के नागरिक हैं, वो इसकी सोर्स ऑफ अथॉरिटी है। ठीक है, पहली लाइन से हमें ये पता चल गया। हैविंग सॉलेमली रिजॉल्व्ड, हमने इंडिया को क्या बनाया है, sovereign, socialist, secular, democratic and republic. तो ये जो पांच वर्ड हैं ये आपको याद कर लेना है। अब इसके अंदर मैंने कुछ वर्ड्स हाईलाइट करे हुए हैं पूरे preamble में, वो आपको याद कर लेने हैं और इनका मीनिंग हम डिटेल में इस वीडियो में समझेंगे। ठीक है, तो पहले क्या कह रहा है कि कैसी गवर्नमेंट होगी, कैसा इंडिया होगा, Sovereign होगा, Socialist होगा, Secular होगा, Democratic होगा और republic होगा। अब इसको आप याद कैसे कर सकते हैं? अब इसमें क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि किस ऑर्डर में ये वर्ड दिए गए हैं constitution में। आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे और आपको ये कहा जाएगा कि किस ऑर्डर में ये वर्ड्स आते हैं preamble of the constitution में। तो आपको इसका ऑर्डर भी पता होना चाहिए और कौन-कौन से वर्ड्स हैं ये भी पता होना चाहिए। तो अब इसका ऑर्डर आप ऐसे के याद कर सकते हैं, एस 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 डी आर, यानी triple S D R, sovereign, socialist, secular, democratic and republic. ठीक है, तो ये पांच वर्ड आपको याद करने हैं। ये हमें डिफाइन करता है कि इंडिया कैसा है। आगे चलते हैं। And to secure all its citizens, India के सारे सिटीजन्स को क्या मिलना चाहिए, Justice मिलना चाहिए, इंसाफ मिलना चाहिए, सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल, ये टाइप्स ऑफ Justice हैं। इन इन तरीके के Justice मिलने चाहिए, इनको डिटेल में आगे समझेंगे। Liberty of thought, expression, belief, faith and worship, इन सब की आज़ादी मिलनी चाहिए। Equality, equality of status and opportunity, equality मिलनी चाहिए स्टेटस के अंदर और अपॉर्चुनिटी सबके लिए बराबर होनी चाहिए। And to promote among them all, क्या प्रमोट करेंगे? Fraternity, fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. इनको डिटेल में समझते हैं आगे। अब ये last line, in our constituent assembly, अब ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया था इसलिए लिख दिया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में दिस 26 डे ऑफ नवंबर 1949। अब ये फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था कि constitution किस दिन अडॉप्ट इनैक्ट हुआ था, 26 नवंबर 1949। तो ये डेट आ गई कि किस दिन इस constitution को अडॉप्ट किया गया, इनैक्ट किया गया और पास किया गया, किसने? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने। We give to our self this constitution, हम अपने आप को ये constitution देते हैं, यानी कि पीपल ऑफ India जो कि एक्ट कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के थ्रू, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में मेंबर्स हैं वो पीपल ऑफ India ने इलेक्ट करे हैं, वो इस constitution को अडॉप्ट, इनैक्ट एंड पास करते हैं 26 नवंबर 1949 को। ठीक है, तो ये बेसिकली preamble है constitution का। तो पहले कुछ बेसिक्स देख लेते हैं कि क्या-क्या preamble के कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं। तो पहला फैक्ट क्या है कि it is based on the objective resolution of Jawaharlal Nehru on 22 जनवरी 1947। तो एक बेसिक ऑब्जेक्टिव्स क्या होने चाहिए हमारे कंट्री के constitution के, वो जवाहरलाल नेहरू जी ने दिए थे। उसमें दिया गया था फ्रीडम होनी चाहिए, equality होनी चाहिए, Socialist पैटर्न होना चाहिए। इस बेसिस पे ऐसे उन्होंने कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए थे 22 जनवरी 1947 पे, उस पे बेस्ड है हमारा preamble of the constitution. जो वर्ड थे ओरिजिनली constitution में क्या था, जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी उसमें 5 वर्ड की जगह सिर्फ 3 वर्ड्स थे, Sovereign, Democratic एंड republic, 3 वर्ड थे। अब ये जो 2 वर्ड थे Socialist एंड Secular, ये हमने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में ऐड करे preamble के अंदर। ठीक है, तो पहले 3 ही वर्ड थे, ये 2 वर्ड बाद में ऐड हुए। और इंटेग्रिटी जो वर्ड है, इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन, पहले सिर्फ क्या था, यूनिटी ऑफ द नेशन, उसकी जगह हमने क्या करा, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी, ये भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में किया गया।
अब ये मैं आपको जो चीज़ें हैं ये बता चुका हूँ, एक बार ये फटाफट रिवाइज करते हैं। Source of authority of constitution, कि जो constitution की पावर है वो किससे डिराइव होती है, किससे constitution वैलिड है, कि सब लोग मानेंगे उसे, क्योंकि पीपल ऑफ इंडिया ने खुद ही constitution को बनाया है। तो सोर्स ऑफ अथॉरिटी क्या है? पीपल ऑफ इंडिया। पहली लाइन में लिखा है we the people of India, तो source of authority is citizens of India. System of government क्या सी होगी? Sovereign, Socialist होगी, Secular होगी, Democratic होगी और republic होगी। और objectives क्या क्या होंगे कि सारे लोगों को क्या क्या अचीव कराना है हमें इंडिया के अंदर, जो इंडिया बनेगा उसके अंदर क्या होना चाहिए, सब लोगों को Justice मिलना चाहिए, Liberty होनी चाहिए, equality होनी चाहिए और fraternity होनी चाहिए। तो ये बेसिक चार objectives हैं constitution के, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया, it's generally not considered a part, ये सिर्फ एक प्रीफेस की तरह माना जाता है, पार्ट नहीं माना जाता constitution का। Not enforceable by court of law, इसके कॉन्ट्रावेंशन के लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते कि गवर्नमेंट ने हमारा ये कॉन्ट्रावेंशन करी है preamble के अंदर जो दिया गया है उसकी, उसके लिए आप कोर्ट में नहीं जा सकते, but can be referred by courts, ये मैंने बता दिया आपको। And it is generally considered a key to the constitution, एक चाबी की तरह माना गया है constitution में। जब भी कुछ constitution में कुछ स्टेटमेंट कोर्ट को समझ नहीं आती है, मतलब जिसमें वो क्लियर नहीं होते, एम्बिगुअस स्टेटमेंट होती है, उस केस में preamble को रेफर किया जाता है अपने डिसीजन मेकिंग में, इसलिए ये की टू द constitution है। एंड इसको क्या कहा जाता है? सोल ऑफ द constitution. तो ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि what is considered as the soul of the constitution. तो द preamble है वो एक आत्मा है constitution की, क्योंकि उसके अंदर वो सब कुछ प्रिंसिपल्स दे रखे हैं जो constitution अचीव करना चाहता है और जिस पे बेस्ड है constitution, वो सब हमारा preamble में दिया गया है, इसलिए इसको सोल ऑफ द constitution कहते हैं। अब आते हैं कीवर्ड्स ऑफ द preamble. जो जो हाईलाइटेड वर्ड्स थे उनका क्या मीनिंग कन्वे करना चाह रहा है preamble, उसके बारे में जान लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहला हम देख लेते हैं पांच जो वर्ड दिए गए हैं, sovereign, socialist, secular, democratic, republic. ये इंडिया को ऐसा बनाना चाहते हैं हम, तो सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट हमारी ये होगी। तो Sovereign से क्या मतलब है कि सुप्रीम अथॉरिटी या पावर। Sovereign का मतलब है सुप्रीम अथॉरिटी और पावर, ठीक है। तो सुप्रीम अथॉरिटी कौन है constitution की और इंडिया की? पीपल ऑफ इंडिया। तो पीपल ऑफ इंडिया जो है वो किसी भी एक्सटर्नल पावर के अधीन नहीं है, यानी कि आज़ादी से पहले जैसे हम ब्रिटिशर्स के अधीन थे तो हमारे लॉज जो थे ब्रिटिश पार्लियामेंट के थ्रू आते थे, पर आज़ादी के बाद जो पार्लियामेंट है हमारी वो ही Sovereign है, वही ultimate source of power derive करती है पीपल ऑफ इंडिया से, ठीक है। तो people of India are not subordinate to any external power, पहला मतलब तो Sovereign का ये है, ठीक है। और दूसरा कि अथॉरिटी जो है वो कहाँ से मिलती है? सिटीजन्स ऑफ इंडिया से, इसलिए हमारा देश जो है वो Sovereign है, किसी के अधीन नहीं है, ठीक है।
दूसरा Socialist. अब ये जैसे मैंने बताया आपको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में ये वर्ड ऐड किया गया था constitution में। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इस डेट से पहले 1976 से पहले हमारा देश के जो प्रिंसिपल्स थे जब constitution बना था उस समय Socialist नहीं थे, बल्कि जवाहरलाल नेहरू जी और इस आज़ादी के बाद जो एक विचारधारा आई थी कि Socialist प्रिंसिपल्स पे हमारा देश बनना चाहिए। अब Socialist हमारा ये यूएसएसआर में जो सोशलिज्म था वो एग्जैक्टली नहीं है सोशलिज्म। सोशलिज्म इसमें क्या कह रहा है इंडियन कंटेक्स्ट में कि इकोनॉमिक Justice होना चाहिए और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, हर जने को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए और जो इकोनॉमिक Justice होना चाहिए, मतलब गवर्नमेंट ऑफ India को रिसोर्सेज को एक्विटेबली शेयरिंग करनी है, से कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ ना हो। तो बेसिकली Socialist India में यूएसएसआर वाला सोशलिज्म नहीं है, बेसिकली ये इकोनॉमिक Justice और इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ पीपल ये कहना चाह रहे हैं वर्ड सोशलिज्म से, ठीक है। अब आते हैं अगले वर्ड पे, Secular, कि हमारी स्टेट Secular होनी चाहिए। ये भी वर्ड फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में ऐड किया गया था, ठीक है। तो state can not discriminate based on the religion. State जब कोई भी पॉलिसी बनाएगी, कोई भी स्कीम बनाएगी, तो उसके अंदर रिलीजन के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती। किस बंदे को उस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा वो रिलीजन के बेसिस पे डिफाइन नहीं कर सकती, डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती। तो स्टेट का अपना कोई रिलीजन नहीं है, हर रिलीजन को स्टेट इक्वली प्रमोट करेगी, लेकिन स्टेट जो है रेगुलेट जरूर कर सकती है रिलीजन को, उसके अंदर से एक्सप्लॉइटेटिव प्रैक्टिसेस को रिमूव जरूर कर सकती है, ठीक है। तो ये हमें फंडामेंटल राइट्स में भी दिया गया है, वो हम उसके वीडियो में देखेंगे। तो Secular बेसिकली स्टेट का जो कोई भी रिलीजन नहीं है। अब इतने बड़े देश में जहाँ पे अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, Secular स्टेट होना एक बहुत जरूरी है यूनिटी को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। अगला वर्ड republic. पहले republic देखते हैं फिर Democratic समझेंगे। तो republic क्या है कि state in which supreme power is held by the people. Republic का मतलब है कि जो पावर है सारी गवर्नमेंट की वो किसके अंदर बेस्ड है, पीपल के अंदर। पीपल लोग इलेक्ट करते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव, वो रिप्रेजेंटेटिव पीपल के बिहाफ पे देश को चलाते हैं। तो बेसिकली republic का मतलब है supreme power is held in the people, ठीक है। No allegiance to British crown and not a dominion. तो हम किसी क्राउन के अधीन नहीं है, ना ही हम डोमिनियन का पार्ट हैं किसी। हम एक ऐसा देश है जिसमें कि देश के लोग ही अपने देश को चला रहे हैं। तो republic का मतलब ये है। अब आते हैं लास्ट वर्ड Democratic पे। Democratic का ये सबको डेफिनेशन पता ही है, government of the people, by the people and for the people. तो अब डेमोक्रेसी का मतलब क्या है कि पीपल इलेक्ट करते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी दो तरीके की हो सकती हैं। अब पीपल ही इलेक्ट करते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव, जहाँ पे वो होती है इनडायरेक्ट, और पीपल अगर डायरेक्टली रूल कर रहे हैं, जैसे कि स्विट्जरलैंड का एक एग्जाम्पल मानते हैं सबसे क्लोजेस्ट डायरेक्ट डेमोक्रेसी का, तो उसको हम बोलते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी।
तो हमने क्या चूज़ करी थी? Indirect democracy form, parliamentary form है कि पार्लियामेंट्री Sovereign है, यूनिवर्सल अडल्ट सफराज है, मतलब कि पीपल इलेक्ट करते हैं, हर जने को एक वोट का अधिकार है। और डेमोक्रेसी सिर्फ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी पे बेस्ड नहीं है इंडिया की। Indian constitution क्या चाहता है कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी तो होगी होगी, इकोनॉमिक और सोशल डेमोक्रेसी भी होगी। तो अब हम आते हैं objectives of the constitution जो कि दिए गए थे, justice, liberty, equality and fraternity. इन चारों वर्ड्स को थोड़ा देखते हैं डिटेल में कि क्या मीनिंग है ईच एंड एवरी वर्ड का, ठीक है। तो justice, socio economic and political justice, ये तीन तरीके के ऑब्जेक्टिव्स हैं अचीव करना चाहता है हमारा constitution कि सोशल Justice हो, इकोनॉमिक Justice हो और पॉलिटिकल Justice हो। इसमें आप ध्यान रखने वाली बात क्या है कि पॉलिटिकल Justice से पहले सोशल एंड इकोनॉमिक Justice है, यानी कि इम्पोर्टेंस ज़्यादा किसकी है, सोशल एंड इकोनॉमिक Justice की, ठीक है। तो सोशल Justice क्या होता है कि डिस्क्रिमिनेशन जो होगी on basis of caste, race, religion और सेक्स नहीं होगी। पब्लिक अपॉइंटमेंट में हो, चाहे वो किसी पब्लिक प्लेस में एंट्री की हो या फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में एंट्री की हो, वो नहीं होगी। तो सोशल Justice अचीव करना चाहता है constitution. फिर इकोनॉमिक Justice, इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ नहीं होंगी, सबको जो रिसोर्सेज हैं, नेशनल रिसोर्सेज जो हैं, उनका इक्विटेबल यूज़ होगा, नेशनल वेल्थ भी इक्विटेबली डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। तो ये किस में दे रखा है? Directive principle of state policies में, ये आर्टिकल नंबर 39 में दिया गया है। और जो सोशल Justice है वो भी directive principle of state policies में दिए गए हैं, लेकिन जो मेन सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि इंडिया को वेलफेयर स्टेट बनाने के लिए चाहता है वो किस में है? आर्टिकल नंबर 38। आर्टिकल 38 आपको याद कर लेना है, वेलफेयर स्टेट बनाना चाहता है इंडिया को, और आर्टिकल 39 में इकोनॉमिक Justice के प्रोविजंस दिए गए हैं। पॉलिटिकल Justice क्या है कि हर जने को इक्वल अपॉर्चुनिटी होगी पॉलिटिकल सिस्टम में खड़े होने के लिए, किसी भी इलेक्शन के लिए वोट करने की सबको बराबर वैल्यू होगी हर वोट की। वोट करने के लिए कोई भी एजुकेशन, वेल्थ या फिर स्टेटस के बेसिस पे स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है Liberty. Liberty मतलब आज़ादी of thought, expression, belief, faith and worship. तो Liberty का मतलब है कि कुछ मिनिमम राइट्स हैं जो हर इंसान को देने ज़रूरी हैं अगर कोई इंसान डिग्निटी से अपनी लाइफ जीना चाहता है। तो Liberty कहती है कि कौन-कौन से राइट उस इंसान को दिए जाने चाहिए। क्या देने जाने चाहिए? फ्रीडम ऑफ थॉट, सोचने की आज़ादी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, उसको बोलने की आज़ादी, वो क्या सोचता है उसको बोलने की आज़ादी, freedom of belief, faith and worship, वो क्या रिलीजन फॉलो करना चाहता है, क्या वर्शिप करना चाहता है, उस चीज़ की आज़ादी होनी चाहिए।
ये कहाँ पे दिए गए हैं? आर्टिकल 19 में स्पेशली फ्रीडम्स दी गई हैं। राइट टू फ्रीडम जो आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये फंडामेंटल राइट्स वाली वीडियो में हम देखेंगे कि कौन-कौन सी फ्रीडम्स दी गई हैं। इन फ्रीडम्स को उस आर्टिकल में फ्रीडम के साथ-साथ कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ रेगुलेट भी किया गया है। अब रेगुलेट क्यों किया गया है ये भी हम उसी वीडियो में समझेंगे। सो नेक्स्ट है equality, equality of status and opportunity. मतलब राइट्स जो हैं वो सब इक्वली इंजॉय करेंगे, सोशो इकोनॉमिक equality होगी, ये मैं आपको समझा चुका हूँ। State do not discriminate on the basis of caste, religion, sex and race, तो ये है सोशल equality. पब्लिक प्लेसेस सबके लिए खुले रहेंगे, अनटचेबिलिटी को हम अबॉलिश कर चुके हैं, ये किस आर्टिकल में? आर्टिकल नंबर 17, ये भी फंडामेंटल राइट्स हैं। तो equality का मतलब क्या है? All citizens are equal before law, सब लॉ के आगे बराबर हैं, कोई भी स्पेशल प्रिविलेज नहीं है किसी भी बंदे को, और जैसे कि मिडीवल टाइम्स में होता था, और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। अब ये दोनों क्या हैं? ये राइट टू equality में फंडामेंटल राइट्स में हम देखेंगे। लास्टली क्या है? And to promote among them all, यानी जनता के अंदर क्या प्रमोट करना जाएगा? Fraternity, assuring dignity of individual and unity and integrity of India, की feeling of oneness and brotherhood promote की जाएगी, भाईचारा प्रमोट किया जाएगा लोगों के अंदर। यूनिटी एंड डाइवर्सिटी को ध्यान में रखते हुए ये कंसेप्ट दिया गया है कि हमारा इतना बड़ा देश है, अलग-अलग धर्म के लोग हैं, अलग-अलग कास्ट के लोग हैं, अलग-अलग रिलीजन के लोग हैं, अलग-अलग फेथ को मानते हैं, तो इसलिए यूनिटी एंड डाइवर्सिटी को देखने के लिए हमें आपस में वननेस, एकता और भाईचारे को बढ़ावा दिया गया है। तो ये फंडामेंटल राइट्स में भी दिए गए हैं, इसके लिए रिलेटेड प्रोविजंस और directive principle of state policy में भी दिए गए हैं। अब fraternity और यानी भाईचारे का कंसेप्ट क्या है इंडिया में, ये सिर्फ लिमिटेड नहीं है इंडिया के रिलेशन में कि सिटीजन्स के अमंग ही प्रमोट करना है fraternity. इंडिया मानता है वासुदेव कुटुंबकम की फिलॉसफी में, यानी कि सारी दुनिया एक फैमिली है। तो यानी ये वर्ल्ड स्टेज पे इंडिया वननेस एंड ब्रदरहुड को प्रमोट करता है, यानी preamble में दिया गया है कि हमें वर्ल्ड स्टेज पे एकता का प्रचार करना है। यूनिटी एंड इंटेग्रिटी का मतलब है कि जब अगर हमारे देश के खिलाफ कोई एक्सटर्नल अटैक होगा या कोई हमें अंदर से तोड़ने की कोशिश करेगा तो हम सब उसके अगेंस्ट एकजुट हो जाएंगे खड़े। तो दोस्तों ये था आज का detailed video on preamble. Preamble के अंदर हर वर्ड को डिटेल से समझाया गया है इस वीडियो में। तो यदि आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो इसका मतलब आपको ये अच्छा ही लगा होगा। तो प्लीज लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, and don't forget to subscribe to our channel and hit the bell icon, जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning.